नमस्कार दोस्तों, shiv prakash classes में सभी साथियों का स्वागत है। मोस्ट इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म के बारे में चर्चा करेंगे जो लगातार परीक्षा में पूछा जाता है। तो सभी साथी क्लास में शुरू से अंत तक जुड़ें, सभी क्वेश्चन का आनंद लें। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो देखते हैं आज के सेशन का पहला शानदार क्वेश्चन, आईपीएस। आईपीएस का फुल फॉर्म क्या होता है? आईपीएस का full form Indian police service होता है। आईपीएस का full form Indian police service होता है। अगला देखते हैं पीसीएस। पीसीएस का फुल फॉर्म क्या होता है? प्रोविंशियल सिविल सर्विसेज होता है। पीसीएस का full form provincial civil services होता है। अगला देखते हैं पीपीएस। पीपीएस का फुल फॉर्म क्या होता है? प्रोविंशियल police सर्विस होता है। पीपीएस का full form provincial police service होता है। अगला देखते हैं डीजीपी। डीजीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? डायरेक्टर जनरल ऑफ police होता है। डीजीपी का full form director general of police होता है। अगला देखते हैं डीआईजी। डीआईजी का फुल फॉर्म क्या होता है? डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल होता है। डीआईजी का full form deputy inspector general होता है। अगला देखते हैं आईजी। आईजी का फुल फॉर्म क्या होता है? इंस्पेक्टर जनरल ऑफ police होता है। इंस्पेक्टर जनरल ऑफ police होता है आईजी का फुल फॉर्म। अगला देखते हैं एसपी का फुल फॉर्म क्या होता है? एसपी का फुल फॉर्म क्या होता है? सुपरिटेंडेंट ऑफ police होता है। सुपरिटेंडेंट ऑफ police एसपी का फुल फॉर्म होता है। अगला देखते हैं डीएम। डीएम का फुल फॉर्म क्या होता है? डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होता है। डीएम का फुल फॉर्म डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होता है। अगला देखते हैं एनडीए। एनडीए का फुल फॉर्म क्या होता है? एनडीए का full form national defence academy होता है। एनडीए का full form national defence academy होता है। अगला देखते हैं सीडीएस। सीडीएस का फुल फॉर्म क्या होता है?
कंबाइंड डिफेंस सर्विस होता है। सीडीएस का full form combined defence services होता है। अगला देखते हैं दोस्तों, अगला है सीपीएफ। सीपीएफ का फुल फॉर्म क्या होता है? सेंट्रल police फोर्स होता है। सीपीएफ का full form central police force होता है। अगला फिर से एक बार देख लेते हैं, सीडीएस का फुल फॉर्म क्या होता है? कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज होता है। कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज होता है। तो जितने भी साथी चैनल में नए हैं, सेशन अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब भी करें और शेयर भी करें। तो दोस्तों वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।